नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sanjay Kumar Singh platform education centre से आपके सेवा में फिर से एक बार उपस्थित हुआ हूँ ग्रुप डी वाले साथ छात्रों के लिए। और हमारे साथ में आप जान रहे हैं हमारे जाने माने टीचर इंजीनियर आशीष। कल से एग्ज़ाम ग्रुप डी का शुरू हो रहा है और कल यानी सत्रह से पच्चीस तक जिस छात्रों का एग्ज़ाम है, अब क्या करना चाहिए उनको जिनका कल एग्ज़ाम है? तो बिल्कुल कागज़ कलम छोड़ दीजिए। आप बहुत पढ़ लिए और बहुत दिनों से पढ़ रहे हैं, फुल एंजॉय कीजिए, खूब अच्छा से खाना पीना खाइए और खूब मधुर संगीत सुनिए। पढ़ाई का टेंशन नहीं लेना है, एग्ज़ाम कैसा जाएगा वो कुछ भी नहीं सोचना है और दिमाग को एकदम कूल रहने दीजिए। रोनाल्डो की तरह जब वह फुटबॉल के मैदान में पहुंचता है उससे पहले अपने आप को काफ़ी एनर्जेटिक बना के, शांत बना के, अपने ऊपर से जितने भी प्रेशर है सबको हटा के तब मैदान में जाता है। आप भी उसी तरह क्या होगा नहीं होगा इन सारे बातों को छोड़ करके एकदम कंप्लीट अपने आप को एकदम इंजॉयफुल बना लीजिए। एग्जाम से एक दिन पहले कंप्लीट क्या जानते हैं, कितना पढ़े नहीं पढ़े, सारे बातों को भूल के, दुनिया में क्या हो रहा है सारे टेंशन को ख़त्म करके अपने आप को एकदम एनर्जेटिक और कूल बनाइए, जिससे आपका एग्ज़ाम बेहतर जा सके और अपने क्षमता के हिसाब से शत प्रतिशत देने का कोशिश कीजिए। मेरी शुभकामना, हमारे टीम की शुभकामना आपके साथ है। और विशेष इस मुद्दे पर अब जितना भी टिप्स हमारे तरफ से देना था वो दे दिए, ठीक है। और अभी ये सबसे उत्तम टिप्स है अपने योग्यता को इम्प्लीमेंट करने का, सबसे उत्तम टिप्स है कि जब आपका काम करने का समय आ गया है तो उस समय अपने आप को, अपने स्नायु तंत्र पे नियंत्रण रखना है, अपने आप पे नियंत्रण रखना है, अपने भावना पे नियंत्रण रखना है और बेस्ट करने का कोशिश करना है। जितना कुछ भी पढ़े हैं, जानते हैं, उसका सही इम्प्लीमेंटेशन का समय आ गया है और आप अच्छे तरह से जो उसको इम्प्लीमेंट करना है, जो चीज़ आपको करना है, हम लोगों ने हर एक वीडियो में बहुत दिनों से आपको सिखाते आ रहे हैं। और जो चीज़ मैंने सिखाया है उस चीज़ को सही तरीके से इम्प्लीमेंट करने का वक्त आ गया है। इस मुद्दे पे हमारे तरफ से जो कुछ भी बोलना था, समझाना था, मैंने कर लिया है। अब एक सबसे जो महत्वपूर्ण हथियार है, अपने आप को शांत रखना और एकदम खुश रखना अंदर से। जितना आप आज इंजॉय कर सकते हैं कर लीजिए, ओके। और इस पर और क्या टिप्स होना चाहिए, क्या आपको और अगला स्टेप लेना चाहिए, इस चीज़ को विशेष रूप से और डिटेल कर रहे हैं आशीष सर, आपके अपने engineer Ashish. Thank you sir.
Thank you sir. और सबसे बड़ी बात है कि सब लोगों को खुशी होगी कि आपका एग्जाम जो है वो कल से स्टार्ट हो रहा है और हम आप लोगों से यही कहना चाहेंगे, अपना एक्सपीरियंस आपसे शेयर करना चाहेंगे, आप जितना खुश रहिएगा उतना बेटर एग्जाम होगा। और आपको खुशी ढूंढना है अपने आप में, क्योंकि आपने मेहनत किया है, आपने इतना मेहनत किया है कि वो अंदर ही अंदर आपको खुशी दे। यानी कहने का मतलब है आपके अंदर वो फीलिंग आ जाए कि सिलेक्शन और सिलेक्शन होगा तो वो मेरा ही सिलेक्शन होने जा रहा है। बस इसी उम्मीद के साथ आपको एकदम बूस्टअप रहना है, किसी की बातों में नहीं आना है, पूरा कूल रहना है। जितना आप मौज मस्ती करते थे पहले बचपन में जितना करते थे उसके हिसाब से ही आपको बनना है। क्योंकि ये मौज मस्ती एक दिन का जो आपका हंसी मजाक और एक दिन के जो आपका इस तरह का जो इंटरटेनमेंट होगा, ये कहीं ना कहीं आपके माइंड को रिलैक्स करता है। और हमें पता है कि जो चीज आप पढ़ चुके हैं वो दुनिया की कोई ताकत नहीं है कि आपको वो भुला दे, क्योंकि आपने बहुत मेहनत किया है, आपके साथ हम भी मेहनत किए हैं और हमारी मेहनत कभी बेकार नहीं जाती है, ये बात आपको भी पता होगा और दुनिया जानती है इस बात को। तो आप मेहनत किए हैं, ये मत सोचिएगा कि हम एक दिन अगर नहीं पढ़ेंगे, दो घंटा नहीं पढ़ेंगे तो हम भूल जाएंगे। ऐसा उसके साथ होता है जो बहुत कम समय के लिए तैयारी करता है, बहुत कम समय में बहुत कुछ चीजों को पढ़ता है, उनके साथ ऐसा होता है, उन, उनके साथ इस तरह का कंफ्यूजन पैदा होता है। लेकिन आप तो कंटिन्यूस संघर्ष किए हैं और कंटिन्यूस मेहनत किए हैं और सीधा और सटीक चीज पढ़े हैं, और आप ये मान के चलना कि जो आप पढ़े हो वही एग्जाम में आएगा। और सबसे अहम बात यह आता है निकल करके कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आएगा, क्या आएगा, नहीं आएगा। मेरा मानिए मेरे दोस्त कि जो आप पढ़ के जा रहे हैं इसी के अंदर सारे क्वेश्चंस आपके रहेंगे और आपको हमेशा से एग्जाम पर हावी रहना है कि क्वेश्चंस कैसा भी देगा, हमें अपना बेस्ट देना है और हमें अपना बेस्ट करके आना है। लेकिन बेस्ट देने के लिए कुछ कुछ चीजें हैं जिसको आपको ध्यान में रखने की जरूरत होगी। हमेशा ध्यान में रखना कि जो इजी क्वेश्चंस होंगे उसको फास्ट कर लेना, और याद रखना इस बात को कि कभी-कभी आसान क्वेश्चंस भी बहुत जल्दी क्या करता है, गलती करवाता है। तो वैसे क्वेश्चंस को बारीकी से पढ़ना, अपने कंसंट्रेशन लेवल को बना के रखना और कोशिश करना कि जिस समय आप एग्जाम में बैठे हैं उस समय सिर्फ और सिर्फ एग्जाम की बातें आपको याद आए और सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन आपको नजर आए। दुनिया में क्या हो रहा है वो आपको समझ में नहीं आना चाहिए और आपको एनर्जेटिक बनकर रहना पड़ेगा। ये नहीं कि अगर जा रहे हैं एग्जाम में पूरा कस के खा लिए तो उतना भी खाना वगैरह नहीं खाना है। आप लिक्विड ले लीजिएगा, आप कोई ऐसा जूस वगैरह ले लीजिएगा, आप मार्केट में बहुत सारा जूस मिलता है, एप्पल का जूस मिलता है, कुछ ऐसे चीज को आप लीजिएगा जिससे एग्जाम में आपको कहीं से कोई परेशानी नहीं। ऐसा नहीं कि आप गए पूरी खा लिए, कहीं पे गए छोला भटूरा खा लिए, एग्जाम से पहले आपका एग्जाम में मन घूम रहा है, यानी आप स्टेबल नहीं होंगे, आपका दिमाग कंसंट्रेट नहीं होगा तो आपको परेशान करेगा।
अगर आपको कहीं से भी लगता है कि नहीं हमको अगर सटीक चीज खाना है तो वो आपके लिए सबसे बेस्ट है कि खाना आपको दो से तीन रोटी खाना है, कुछ ज्यादा मीठा नहीं खाना है, एकदम हल्का भोजन। जितना कम भोजन करिएगा उतना ही दिमाग फास्ट काम करता है। और कोशिश करिएगा अगर भूख भी लगेगी तो कोशिश करना कि जूस मार्केट में जो मिलता है वो खरीद करके आप पी लेना, वो आपको एनर्जी देगा। और उसी के साथ आपको बने रहना है और एग्जाम में कोशिश करना है कि अपना सौ प्रतिशत देने का। जो टफ क्वेश्चंस होंगे उसको आप बाद में करने की कोशिश करना, क्योंकि आपको क्वेश्चंस देखने के बाद पता चल जाएगा कि कौन सा टफ है और कौन सा आसान है। तो पहले आसान क्वेश्चंस को कर लेना। कभी दिमाग में यह मत लाना कि इसका आ, हमारा कम बन रहा है किसी का ज्यादा बन रहा है, यह दिमाग में नहीं लाना। आप बस ये सोच करके अपना एग्जाम देना कि जितना हम कर रहे हैं मेरा इसी में सिलेक्शन होगा। और आप ये मान के चलना कि जितना आप सही बनाओगे उतना ही आपके सिलेक्शन के करीब जाओगे, जितना आप रॉन्ग टिक करोगे उतने ही आप सिलेक्शन से बाहर जाओगे। तो कोशिश करना कि वैसे क्वेश्चंस को बनाना जो आपको टोटली के टोटली आता है। और एक बात आती है कि सबके मन में ये आता है कि कभी-कभी क्या होता है कि दो ऑप्शंस हमें पता होता है और दो ऑप्शंस हमें नहीं पता होता है, तो उस समय क्या करना चाहिए। तो हम आपको बताना चाहते हैं कि कभी भी अगर ऐसा सिचुएशन क्रिएट हो जाता है किसी क्वेश्चंस को लेकर के कि दो ऑप्शंस आप श्योर हैं कि दो ऑप्शंस नहीं होगा, तो दो ऑप्शंस जो बचे हुए हैं उनमें से होने की संभावना क्या है। तो मेरे दोस्त हमेशा इस बात को ध्यान में रखना, आप अगर कितना भी कुछ करोगे तो 50% चांस है कि वो सही हो जाएगा। तो ध्यान में रखना कि वैसे क्वेश्चंस में आप तुक्का लगाना जिस क्वेश्चंस में कम से कम दो ऑप्शंस आपको पता हो। ऐसा नहीं कि चार ऑप्शंस आपको पता नहीं है और जाकर के तुक्का मार दीजिएगा, श्योर मानिए कि वो गलत होने की संभावना प्रबल है वहां पे। तो तुक्का हाँ, तुक्का वहीं पर सर, तुक्का वहीं पे मारना है आपको जहां पे ये मान के चलना कि दो ऑप्शन श्योर है कि ये नहीं होगा और लॉजिकली आप उसको टिक आउट करोगे। तो दो ऑप्शंस में अगर तुक्का लगाओगे तो मैक्सिमम चांस है कि वहां पे संभावना है कि आपका सही होगा। और दूसरी बात है कि जहां तक आपका कभी-कभी क्वेश्चंस में ऑल ऑफ द अबव भी दे देता है, किसी ऑप्शंस में आपको मिलेगा, तो ये प्रैक्टिकल चीज है और ऐसा साइकोलॉजिकल चीज होता है। जो चार ऑप्शंस जो दिए जाते हैं, तीन ऑप्शंस और चौथा ऑल ऑफ द अबव रहता है, तो ये पैटर्न ही कहता है कि ऑल ऑफ द अबव है। और जब आपको तीन ऑप्शंस गिवन होगा, चौथा को टिक करना होगा कि ऑल ऑफ द अबव होगा कि नहीं होगा, तो कहीं ना कहीं दो ऑप्शंस में आपको लगेगा कि ये दोनों सही है। जब दो सही होगा तो तीसरा के बारे में सोचना ही नहीं है, ऑल ऑफ द अबव मार के आना, आपका देखना वहां पे सही होगा। और कोशिश करना अपने तरफ से बेस्ट देने का। और हम लोग इसी उम्मीद के साथ, और डायरेक्टर सर का बस यही कहना है, सर का एक्सपीरियंस कहता है कि आपको एकदम मस्ती करना है, आप ऐसे दोस्तों के साथ अभी से मस्ती करिए जिससे कि आप पूरा दिमाग को स्थिर कर पाए, दिमाग कूल रहे और आपका एग्जाम बेस्ट होगा। और सर का एक्सपीरियंस कहता है, इसीलिए हम आपके साथ यह भी शेयर करना चाहते हैं कि सर ने आपको जो कहा कि लास्ट टाइम कोई स्ट्रेटेजी आपको फालतू नहीं बनाना है, बस आपको मस्त रहना है, जो जानते हैं उसी में आपका सिलेक्शन छुपा हुआ, यह बात ध्यान में रखना। चलिए तो आज के लिए इतना ही, ओके बाय बाय।